Hi everyone, after so long मैं आप लोगों के साथ एक मेकअप लुक शेयर कर रही हूँ, जिसे आप एज अ वेडिंग गेस्ट या फिर अगर आप न्यूली ब्राइड हो तो आप इसे क्रिएट कर सकते हो, बहुत ही ज़्यादा प्यारा लगेगा। और अगर आप ये video पहली बार देख रहे हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, फेसबुक या इंस्टाग्राम पे देख रहे हो तो फॉलो कर लीजिएगा। और मेकअप लुक आप लोगों को कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मतलब मैंने बहुत टाइम दिया है इसमें, इसलिए तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। So starting with my skin care, यहाँ पे मैंने सबसे पहले टोनर यूज़ किया है। ऑलवेज़ यूज़ अ टोनर, ये स्किन टाइटनिंग के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है। इसको मैं पैट ड्राई कर लूँगी। उसके बाद मैंने इलाना का brightening serum यूज़ किया है, इसे ही मैं आजकल यूज़ कर रही हूँ और ये मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद है। तो अच्छे से स्किन में इसको अप्लाई कर लूँगी और पैट करते हुए पूरी स्किन में अच्छे से लगा लेना है। उसके बाद लिप को मॉइस्चराइज़ करेंगे तो मैंने यहाँ पे निविया का लिप बाम यूज़ किया है, जो कि मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है और बहुत ही अफोर्डेबल है। यहाँ पे मैं एन वाई बे का प्राइमर यूज़ कर रही हूँ। ये प्राइमर काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, अफोर्डेबल है। आप चाहो तो इसे बाय कर सकते हो। अगर आप कोई बजट फ्रेंडली प्राइमर ढूंढ रहे हो तो ये काफ़ी ज़्यादा है, मैं इसको आपको ज़रूर रिकमेंड करूँगी। प्राइमर हमारे पोर्स को काफ़ी अच्छे से मिनिमाइज़ कर देता है, जिससे हमारा मेकअप लुक जो है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। नेक्स्ट मैंने Maybelline super stay foundation use किया है, शेड है 128। तो इसको फिंगर टिप की हेल्प से डॉटेड करते हुए मैं पूरे फेस पे लगा लूँगी। Then I am going to use a wet beauty blender और ब्यूटी स्पॉन्ज। सो ये पैक का ब्यूटी स्पॉन्ज है, बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही सॉफ्ट है और काफ़ी अच्छे से ये जो हमारा foundation concealer जो भी होता है ना, काफ़ी अच्छे से ब्लेंड कर देता है। नेक्स्ट मैं यहाँ पे Maybelline का ही concealer यूज़ कर रही हूँ और ये concealer मैं फ़र्स्ट टाइम ट्राई किया है और इसको यूज़ करने का मैं आपको एक थोड़ा सा कुछ बता देती हूँ कि जैसे ही आप इसको लगाओ ना तो आप इसको तुरंत ब्लेंड करते जाओ, because ये बहुत जल्दी ड्राई होता है। इसलिए तो मैं, आप देख रहे हो, मैं जैसे जैसे इसको लगा रही हूँ वैसे वैसे मैं इसको ब्लेंड करती जा रही हूँ। सो, मेरे फेस पे जो भी ब्लैक स्पॉट्स हैं या फिर जहाँ पे भी डार्कनेस है और जो यूजुअली मतलब हम हाईलाइट करने के लिए concealer लगाते हैं तो वहाँ वहाँ मैं इसको हाईलाइटिंग के लिए भी यूज़ कर ले रही हूँ और सेम ब्यूटी स्पॉन्ज की हेल्प से मैं इसको अच्छे से ब्लेंड भी करती जाऊँगी। अपनी ब्लेंडिंग को थोड़ा सा टाइम दीजिए, अच्छे से ब्लेंड कीजिए अपने पूरा जो foundation या फिर concealer लगाया है, because blending से ही हमारा जो मेकअप है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। उसके बाद मैंने यहाँ पे एक पिंक शेड लिया है लिपस्टिक का, उसे मैं एज अ ब्लश यूज़ करूँगी। यहाँ पे अभी मैंने compact का यूज़ नहीं किया because ये क्रीम एक तरीके से आप हम होता है ना कि क्रीम प्रोडक्ट पहले यूज़ करते हैं तो compact यूज़ नहीं करते हैं। तो अभी मैंने compact का यूज़ नहीं किया है। इसको मैं अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। एज अ ब्लशर आप देख सकते हो, बहुत लाइट लगाया है, बहुत ज़्यादा नहीं लगाया है। अब मैंने faces canada का compact लिया है, उससे मैं जो अपना अंडर आई है उसको सेट कर लूँगी। मैंने concealer लगाया था, मतलब पूरा जो फेस है मैं उसको अच्छे से सेट कर लूँगी। और ये faces canada का जो compact है ये भी मैंने फ़र्स्ट टाइम ही ट्राई किया है। मतलब मैंने कुछ कुछ जो प्रोडक्ट्स हैं वो न्यू परचेज़ किए थे जिन्हें मैं पहली बार ही ट्राई कर रही हूँ। तो ये मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा, काफ़ी ज़्यादा मतलब लाइट है, हैवी नहीं दिखता है फेस पे। तो अगर आप वर्किंग हो, ऑफिस गोइंग हो तो आप ये ले सकते हो। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे शुगर का brow definer लिया है, शेड मुझे अभी याद नहीं आ रहा है, मैं मेंशन कर दूँगी। सो ये मैं अपनी आईब्रोज़ के लिए ले रही हूँ और अपनी आईब्रोज़ को फिल इन कर लूँगी। और मुझे ना शुगर के brow definer जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा पसंद हैं, काफ़ी ज़्यादा मतलब हैंडी हैं, आप अच्छे से अपनी ब्राउज़ को फिल कर सकते हो। और इनकी जो पिगमेंटेशन है, जो पे ऑफ है वो काफ़ी ज़्यादा सही है। मतलब आप बिल्डअप कर सकते हो अपनी ब्राउज़ के कलर के अकॉर्डिंग, आप जो कलर है उसको बिल्डअप कर सकते हो। तो ये चीज़ मुझे इनकी काफ़ी ज़्यादा पसंद है। तो ये मेरा one of my favourite brow definer है। नेक्स्ट साइड इसमें जो स्पूली है उससे मैं जो आ, कोम कर लूँगी ताकि जो आ, कलर है वो अच्छे से डिस्ट्रीब्यूट हो जाए। बढ़ते हैं हम आई मेकअप की तरफ। तो यहाँ पे मैंने फॉक्यूलर का ट्वेलाइट पैलेट लिया है और इसमें एक मोवे काइंड ऑफ शेड था वो मैंने यूज़ किया है। तो अपनी आई लिड पे मैंने उसे अच्छे से ब्लेंड कर लिया है इस तरह से। और दूसरा मैं यहाँ पे गोल्ड शिमर शेड यूज़ कर रही हूँ because मुझे ऐसा जो कॉम्बिनेशन होता है ना आई का, आई मेकअप का, वो थोड़ा ज़्यादा अच्छा लगता है और ऑनेस्टली मैं ये जल्दी कर लेती हूँ इसलिए। अब यहाँ पे मैंने थोड़ा सा डार्क ब्राउन शेड लिया है, तो जो मेरा आउटर वी है वहाँ पे मैं उसको ब्लेंड कर लूँगी। और नेक्स्ट मैंने एक क्लीन ब्रश लिया है, उससे जो बाकी की ब्लेंडिंग है वो अच्छे से कर लूँगी ताकि कुछ भी मतलब ऐसा ना दिखे, लाइंस ना दिखे, सारा कुछ जो आई मेकअप है वो ब्लेंडेबल लगे। आईलाइनर के लिए मैंने ब्लू हेवन का आईलाइनर लिया है। यहाँ पे मैं एक छोटा सा विंग्ड आईलाइनर ड्रॉ करूँगी और ट्रस्ट मी ये आईलाइनर मुझे बहुत सही लगता है, बहुत ही अफोर्डेबल है और मेरी जो आईलिड है वो ऑयली है बट स्टिल ये मेरी आईज़ पे बहुत लंबे टाइम तक रहता है। मतलब मैं जब खुद जब तक मैं खुद अपनी आईज़ को वॉश ना करूँ तब तक ये निकलता नहीं है। उसके बाद मैं थोड़ी सी फेस की कॉन्टोरिंग कर लूँगी। ऑब्वियसली मुझे आजकल ऐसा लग रहा है कि मेरा जो वेट है वो थोड़ा सा बढ़ रहा है और मेरा फेस जो है वो काफ़ी मोटा हो गया है।
तो मैं कॉन्टोरिंग कर लूँगी लाइक चीक बोन्स की जॉ लाइन की तो फेस का जो है वो स्ट्रक्चर अच्छा दिखे। मतलब जो मेकअप से फ्लैट हो जाता है तो वो फेस हमारा फ्लैट ना रहे, एक स्ट्रक्चर दिखे। नोज़ की कॉन्टोरिंग ज़रूर करो, वरना जो नोज़ है ना, आप पिक्चर्स लोगे तो आपकी नोज़ ना पूरी फ्लैट दिखेगी। अगेन मैं थोड़ा सा ब्लश लगाऊँगी। स्विस ब्यूटी का ये ब्लश पैलेट है तो मैंने थोड़ा सा अपने गालों को पिंक पिंक कर लिया है और ब्लश लगा लिया है इस तरह से। और ब्लश लगाने के बाद हम थोड़ा सा हाईलाइट भी कर लेते हैं। ऑब्वियसली थोड़ा चमक धमक ज़रूरी है। और रात के टाइम में आप जैसे कोई पार्टी में जा रहे हो तो हाईलाइटिंग अच्छी लगती है, बट डे टाइम में ज़्यादा हाईलाइट मत करना। जैसे आप न्यूली ब्राइड हो और आपकी होती है ना जैसे मुंह दिखाई हो रही है, हाईलाइट कर रहे हैं, तो उस हिसाब से बहुत ज़्यादा हाईलाइट मत करना, फिर वो अच्छा नहीं लगता है। दिन में हाईलाइटिंग अच्छी नहीं लगती है ज़्यादा। और नेक्स्ट मैंने यहाँ पे अपनी जो लोअर लैश लाइन है वहाँ पे थोड़ा सा ब्राउन शेड लगाया है, जस्ट मेरी जो I look है वो थोड़ा सा कंप्लीट रहे और अच्छा लगे। तो इस तरह से मैं एक फ्लैट ब्रश लिया है, उसी से मैंने कर लिया है। उसके बाद मैं अपनी लोअर वाटर लाइन पे white eye pencil है ये और मिस क्लेयर की है, तो मैं white eye pencil लगाई है। और मेकअप को हम सेट कर लेते हैं मेकअप सेटिंग स्प्रे से। और then मैंने एक अगेन सेम ब्यूटी स्पॉन्ज से एक बार डैबिंग कर लेते हैं ताकि सब कुछ सेट हो जाए। आते हैं आई लैशेस पे, तो यहाँ पे मैंने कर्लर यूज़ कर लिया है और मस्कारा यूज़ कर रही हूँ मैं लैक्मे का। ये भी मैंने फ़र्स्ट टाइम ही लिया है और मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा लगा ये वाला मस्कारा। मतलब आप डबल कोट में ना आपकी लैशेज़ जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा वॉल्यूमनाइज हो जाएंगी। और यहाँ पे मैंने फॉल्सीज यूज़ की हैं, बहुत ही बढ़िया है। मैंने अमेज़ोन से इनको बाय किया है और बाय लिंक देखती हूँ, डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूँगी। और नेक्स्ट मैंने यहाँ पे स्विस ब्यूटी की एच डी मैट लिपस्टिक ली है, ये भी मैंने फ़र्स्ट टाइम ही ट्राई की है। शेड जो है वो बहुत ही ब्यूटीफुल है, आप देख सकते हो। ऑब्वियसली यहाँ पे मैं फ्रंट कैमरा से थोड़ा वीडियो शूट कर रही हूँ, इसलिए शेड जो है ना वो थोड़ा सा डिफरेंट हो जाता है। बट स्टार्टिंग में मैंने बैक कैमरा का जो क्लिप लगाए हैं आप उनमें देखो शेड कितना ब्यूटीफुल लगता है। तो this is my final look. यहाँ पे मैंने थोड़ा सा सिंदूर लगा लिया है, बिंदी लगा ली है और बालों में थोड़ा सा मतलब बाल फोल्ड करके वो कर लिए हैं। एंड I am sure आप लोगों को ये मेकअप लुक अच्छा लग रहा हो, और अगर ये मेकअप लुक अच्छा लगा हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो आप ये क्रिएट कर सकते हो, लाइक आप न्यूली ब्राइड हो तो आपके ऊपर इस तरह का मेकअप जो है वो बहुत अच्छा लगेगा। आपको पार्टी में जाना है, वेडिंग में जाना है तो आप क्रिएट कर सकते हो।